नमस्कार मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूँ आज के इस नए यूट्यूफ के विडियो में अल्फाबेटिकल लेटर एस में हम चल रहे हैं और उसका जो मेट्रेय मेडिका का जो दवाईयां है एके करके जो acute और chronic सारी दवाईयों के बारे में विस्तरच से हम बात कर रहे हैं और आज का जो दवाई है बहुत ही important है उन लोगों के लिए जिनको respiratory problem रहती है उसके साथ extremitis जो वात रोग संबन दिन जितने भी problem है सर्वेकल स्पोडिलोसिस है, सरदर्द है ये तमाम चीजों के लिए एक बहतरीन दवा है आज का जो alphabetical letter S का sanguinaria candensis बहुत बार मैंने जिक्र किया है जब भी right shaded headache की बात हमने कही है sanguinaria एक बहुत important दवा है जिनको भी chronic tendency में सरदर्द रहता है और वो पीछे से आता है सामने की तरफ आकर आँखों के उपर का जो ये temple area है यहां पर जादा दत माइग्रेन में highly impact करता है sanguinaria candensis इसको आप यूज कर सकते हैं बहुत ही effectively काम करेगा quickly relief करेगा belladonna, bryonia, natronmure यह तबा तो है glonoin भी है लेकिन sanguinaria जिस fast तरीके से काम करता है wild shaded migraine के लिए दूसरी दवाए उतना effectively काम नहीं करती उतना fast काम नहीं करती next जो highly impact करता है sanguinaria candensis वो है respiratory system के उपर जो cuff होता है वो loose cuff होता है और अंदर जो bacterial growth हो चुका होता है वो welcome सड़ा हुआ smell आता है बदबुदार सड़ा हुआ smell आता है वो खास करके indicate करता है sanguinaria candensis के लिए इसका और एक highly impact जो clinically हम लोग यूज़ करते हूं हो है burning source and palms हाथ और पाओं में जलन होना यह sulfur में मिलेगा medorinum में मिलेगा आपको phosphorus में मिलेगा arsenicum album में मिलेगा लेकिन सबसे जादा जो आपको quickly effect करता है acute दवाई है वो है sanguinaria candensis हाथ और पाओं के तल्वों में जलन होना यह बहुत ज़ादा impact करता है sanguinaria candensis का आप इस्तमाल करिए आप जितने भी दवा मैंने बताई है जिसने भी problems मैंने बताए है उसके potency कैसे use करना है यह दवाई कौन सी बिमारी में कैसे potency करना है वो वीडियो के आंते में बताऊंगा इसलिए मैं जाता हूँ वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें क्योंकि मैंने कहा यह extremities के लिए बहुत जादा importance रखता है neuritis के साथ साथ cervical spondylosis के लिए भी जबरदस्त इसका काम रहता है गर्दन के पीछे दर्द होना right shaded shoulder joint में pain होना इसकादर pain होता है खास कर रात के समय कि आप हाथ उठा नहीं सकते यह खास करके cervical जो spondylosis होता है और वो right shaded वाला highly impact करता है आप इसको इस्तमाल करिए बहुत quickly relief करेगा जितने भी मतलब shoulder joint है right arm है हाथ पूरा दर्द होना कंदे से लेकर हाथ तक दर्द होना जंजनाट होना खास करके बहुत बढ़िया काम करता है इसके बाद मैंने कहा था कि अंद में पूटेंशी के बारे में आपको बता हूँगा क्योंकि एक acute दवाई है इसका mother tinger इस्तमाल नहीं होता है lower potency में आप इस्तमाल कर सकते हैं 6, 12, 30 हर 10, 10, 15, 15, 15 मिनट में भी आप इस्तमाल कर सकते हैं अगर बहुत जाज़ा acute problem है जैसे ही condition में आपको तुला relief हो जाए फिर उसका duration आप कम करके 8 से 10 दिन तक आप इस्तमाल करिए फिर उसके बाद 200 का दिन में दो बार करके दो दिन इस्तमाल करिए फिर 10-15 दिन gap करके 1M का एक या दो डोज आप दे सकते हैं क्योंकि यह acute दवाई है 1M का दो डोज आप ले नहीं है अगर फिर भी आपको कड़ा लगे तो एक चमच पानी भी मिला कर ले सकते हैं तो यह कॉमन ही हो गया जो क्लिनिकल टिप्स है या फिर की नोट पॉइंट्स है यह आपको मदद करेगा इन सारी बिमारियों को जड़ से खतम करने का ऐसे ही बहुत सारी दवाईया है अलफाबेटिकल लडर एस का एक्यूट और क्रॉनिक दवाएं जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे तो मैं चाहता हूं कि आप लोग चैनल के साथ बने रही है और जो मेरे पुराने दोस्ते हैं वीडियो को ज़रूर लाइक करें शैर करें अपने को देख सकें होविपती के बारे में जो प्रचार और प्रचार करना में चाहता हूं आप लोग उसका वागीदार बन सकते हैं अपने दोस्तों के साथ जरूर सहत करें मेरे सारे वीडियो को बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स अगे नमस्कार